Hello hello everyone, very welcome. So guys, UGC NET JRF paper one के लिए आज से यहाँ पर UGC NET exam paper one की क्लास स्टार्ट हो गई है। गाइस देखिए, अभी हम COMMUNICATION से स्टार्ट कर रहे हैं, COMMUNICATION से यानी कि संप्रेषण से, और ये COMMUNICATION की पहली क्लास है। सो गाइस देखिए, आपको करना क्या है, Telegram channel को सब्सक्राइब करना है, Telegram channel को ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पर जाना है और देखिए टेलीग्राम का लिंक वहां पर दिया हुआ है। क्लास का notification, क्लास का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर लिया जाएगा। गाइस देखिए, इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, सर्च करना है आपको क्या, this is study. So guys देखिए, क्लास को स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए जल्दी से। तो देखिए, सबसे पहले हम पढ़ेंगे COMMUNICATION का अर्थ यानी कि संप्रेषण का अर्थ, संप्रेषण क्या होता है। तो गाइस देखिए, आसान और सरल भाषा में कहा जाए तो COMMUNICATION होता है यानी कि संप्रेषण होता है दो लोगों के बीच जो बातचीत होती है, जो वार्तालाप होती है, जो आदान प्रदान होता है, उसी को संप्रेषण कहा जाता है, उसी को COMMUNICATION कहा जाता है। तो देखिए, जो यहाँ पर संप्रेषण का जो अर्थ दिया हुआ है, संप्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना है, सम और प्रेषण। सम और प्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना है संप्रेषण, यानी कि सामान से प्रेषित किया गया, सामान से प्रेषित किया गया संप्रेषण। ठीक है, संप्रेषण कितने शब्दों से मिलकर बना है, दो शब्दों से मिलकर बना है, सम और प्रेषण यानी कि संप्रेषण। देखिए, अंग्रेजी में कहा जाए संप्रेषण का अर्थ है जो COMMUNICATION. अंग्रेजी में संप्रेषण को COMMUNICATION कहा जाता है। और जो COMMUNICATION शब्द बना है, तो देखिए जो COMMUNICATION शब्द बना है लैटिन शब्द के कम्युन्यू शब्द से और कम्युनिकेयर शब्द से बना है। लैटिन शब्द के कम्युन्यूश और कम्युनिकेयर शब्द से मिलकर बना है COMMUNICATION. देखिए, जो कम्युन्यू शब्द का अर्थ होता है आदान प्रदान, कम्युन्यू शब्द का जो अर्थ है क्या है, आदान प्रदान करना, किसी भी संदेश का आदान प्रदान करना, संदेश देना, संदेश लेना, ठीक है, प्राप्त करना, रिसीव करना, अपना फीडबैक देना, ये क्या है, कम्युनि शब्द का अर्थ है। देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया था, संप्रेषण का अर्थ होता है, संप्रेषण का जो एक अर्थ है, संप्रेषण की जो प्रक्रिया है वो क्या है, दो व्यक्ति या दो से अधिक व्यक्ति भी हो सकता है, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच जो सूचनाएं, संदेश, विचार जो आदान प्रदान होते हैं, संदेश विचार जो आदान प्रदान होता है, उसी को संप्रेषण कहा जाता है। तो गाइज इतना आपको समझ आ गया ना संप्रेषण का अर्थ। देखिए, इस आदान प्रदान को लिखित और मौखिक सांकेतिक रूप में किया जा सकता है, यानी कि जो भी हम संदेश, विचार, जो भी हम आदान प्रदान कर रहे हैं दो या दो से व्यक्तियों के बीच में, तो देखिए ये मौखिक रूप से हो सकता है, लिखित रूप में हो सकता है, और किस रूप में हो सकता है, सांकेतिक रूप में भी हो सकता है। संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश भेजने वाला व्यक्ति को प्रेषक यानी कि सेंडर कहा जाता है, जो संदेश को भेज रहा है।
देखिए, मैं संदेश को भेज रहा हूं, यानी कि आपको पढ़ा रहा हूं, आप क्या कर रहे हैं? प्राप्त कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? रिसीव कर रहे हैं। संदेश संदेश को भेजने वाले को सेंडर कहा जाता है और प्राप्त करने वाले को क्या कहा जाता है? रिसीवर कहा जाता है। मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, यानी कि मैं सेंडर हूँ और आप क्या कर रहे हैं? प्राप्त कर रहे हैं, क्लास को अटेंड कर रहे हैं, क्लास को ले रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं? रिसीव कर रहे हैं। ठीक है, इतना आपको समझ आ गया ना। अब देखिए संप्रेषण की परिभाषा। संप्रेषण की परिभाषा, तो संप्रेषण मानव संचार प्रक्रिया की प्रक्रिया है। संप्रेषण क्या है? मानव संचार की एक प्रक्रिया है। देखिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप क्लास पढ़ रहे हैं, ये क्या है? प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है, देखिए मैं आपको UGC NET exam paper first को पढ़ा रहा हूं, आप पेपर फर्स्ट को पढ़ रहे हैं, इसमें क्या हो रहा है? आपको जानकारी मिल रही है, सूचना मिल रही है, लिखित रूप में और मौखिक रूप में, दोनों ही रूप में आपको यहाँ पर सूचना प्राप्त हो रही है, संदेश प्राप्त हो रहा है। तो देखिए जिसमें जानकारी या सूचना पहले या सम्मत प्रतीकों के माध्यम से लोगों के बीच पारित किया जाता है। कहने का मतलब यह है कि प्रतीक के रूप में या लिखित या मौखिक रूप में इस माध्यम से, प्रतीकों के माध्यम से, प्रतीक का मतलब होता है मैंने ये किया ना, इसका मतलब कुछ भी हो सकता है। ठीक है, कुछ भी मैंने मैंने कैजुअली किया ये, तो इसका मतलब कुछ भी हो सकता है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि समझ लीजिए, पढ़ लीजिए, अभी टाइम है आपके पास। तो ये क्या हो गया? एक प्रतीक हो गया, इसके माध्यम से पारित किया गया, यानी कि आपको बताया गया। ठीक है, और इसका उद्देश्य क्या होता है? वांछित प्रतिपुष्टि प्राप्त करना, यानी कि फीडबैक देना। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हैं, तो देखिए कुछ टाइम बाद क्या होगा, जब आप एग्जाम देंगे, एग्जाम में आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। ये क्या होगा, आप कहेंगे सर मेरा UGC NET exam क्रैक हो गया है। ये आपने क्या दिया, मुझे फीडबैक दिया, अपनी प्रतिपुष्टि दिया। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मैसेज करते हैं कि सर आप कंटिन्यू क्लास लीजिए, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। तो ये क्या हो गया, एक फीडबैक हो गया, यानी कि प्रतिपुष्टि हो गया। यह मानवीय विचारों और सोच, शब्दों, पत्रों, संदेश माध्यमों से आदान प्रदान करने का एक कार्य है। यह जो क्या है, जो संप्रेषण है, क्या है, मानवीय विचारों, सोच, शब्दों, पत्रों, संदेशों या प्रतीकों के माध्यम से आदान प्रदान का कार्य है। क्या है? आदान प्रदान का कार्य है। संप्रेषण की प्रक्रिया सूचना और संदेश एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाई जाती है। यानी कि संप्रेषण क्या होता है, संप्रेषण की जो प्रक्रिया होती है उसमें क्या होता है, सूचना संदेश को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक या अन्य व्यक्तियों तक पहुंचाया जाता है। इससे मानव की जिज्ञासा की पूर्ति होती है। क्या होती है? पूर्ति होती है। देखिए गाइस, कहीं पर यानी कि कोई व्यक्ति आता है हमारे आसपास, हमारे अड़ोस पड़ोस में कोई भी व्यक्ति आता है जिसने महंगी सी गाड़ी ली है और मुझे उस गाड़ी के बारे में जानना है कि ये गाड़ी कितने की है और किस कंपनी की है, तो मैं क्या करूंगा, या किसी अन्य व्यक्ति से पूछूंगा या हो सकता है मैं उसी व्यक्ति से पूछूंगा। जब मुझे अपना फीडबैक मिलेगा, प्रतिक्रिया मिलेगी, जवाब मिलेगा, मेरे सवालों का जवाब मिलेगा, तो ये क्या हो गया, मैंने अपनी जिज्ञासा की पूर्ति की है। तो संप्रेषण में क्या होता है, मानव क्या करता है, अपनी जिज्ञासा की पूर्ति करता है, अपने सवालों का जवाब ढूंढता है।
अब देखिए संप्रेषण के तत्व यानी कि एलिमेंट्स ऑफ COMMUNICATION, ठीक है, एलिमेंट्स ऑफ COMMUNICATION कहा जाता है संप्रेषण के तत्व। तो देखिए सबसे पहले क्या है, स्पष्टता। संचार पर, संचार प्रक्रिया में जो संप्रेषण के तत्व हैं वो क्या है, सबसे पहले है स्पष्टता यानी कि क्लियरिटी। संप्रेषण कैसा होना चाहिए, देखिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो कैसा पढ़ा रहा हूं, स्पष्ट रूप में पढ़ा रहा हूं, ना कि इधर उधर की बातें कर रहा हूं, स्पष्ट रूप में आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं। तो संप्रेषण को स्पष्ट होना चाहिए और मानव संदेशों के अर्थ और उद्देश्य को स्पष्ट रूप से प्रकट करने का तत्व है। कहने का मतलब यह है कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं स्पष्ट रूप में पढ़ा रहा हूं, स्पष्ट पढ़ाऊं, ना कि इधर उधर की बातें पढ़ाऊं। और दूसरा ये क्या है, स्पष्ट रूप से, स्पष्ट रूप से ये उद्देश्य है कि मैं आपको स्पष्ट रूप से पढ़ाऊं और आप क्या करें, स्पष्ट रूप से प्राप्त करें। जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जो क्लास में आपको दे रहा हूं, आप स्पष्ट रूप से, ये आपका उद्देश्य होना चाहिए कि मैं UGC NET exam paper first की क्लास ले रहा हूं तो स्पष्ट रूप से लूं, ना कि अपना डिस्टर्बेंस करूं, इधर उधर की बातें करूं या इधर उधर का अपना ध्यान को इधर उधर लेकर जाऊं। देखिए आप यहां पर क्लास पढ़ रहे हैं तो आपका ध्यान यहाँ होना चाहिए, मैं क्या बोल रहा हूं आपको सुनना है अच्छे से, और जो समझ में नहीं आता है एक बार आपको पढ़ना है, या आप कमेंट पे देखिए, कमेंट में या टेलीग्राम पर आप मुझे मैसेज करते हैं कि सर ये टॉपिक मुझे समझ नहीं आया, तो मैं डाउट सेशन में आपको कंप्लीटली आपका डाउट क्लियर करूंगा। तो देखिए संप्रेषण यानी कि कैसा होना चाहिए, संदेश कैसा होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए और आप स्पष्ट रूप से उसे प्राप्त कर पाए। सतत होना चाहिए यानी कि कंसिस्टेंसी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होना चाहिए, सतत होना चाहिए। इसमें क्या करता है, देखिए जो संदेश प्राप्त प्राप्तकर्ता के अनुरूप होना चाहिए, यानी कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए। देखिए आप UGC NET exam paper first की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको वही यहाँ पर मिलेगा, ना कि मैं अन्य सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा। जिन लोगों को पेपर फर्स्ट पढ़ना है यहाँ पर तो आपको यही मिलेगा, पेपर फर्स्ट ही मिलेगा, वो उसी की क्लास यहाँ पर मिलेगी। ये नहीं कि कोई और सब्जेक्ट की क्लास यहाँ पर आप पढ़ेंगे। जो आपकी क्लास होगी आप वही पढ़ेंगे, जो आपका सब्जेक्ट होगा आप वही क्लास पढ़ेंगे, ना कि कोई दूसरा सब्जेक्ट पढ़ेंगे। जो आपका सब्जेक्ट है यानी कि संदेश क्या होना चाहिए, आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए, आपका अनुरूप होना चाहिए। इसी को कंसिस्टेंसी कहा जाता है, इसी को सतत कहा जाता है। यह मानव संदेश की संगतता और योग्यता को सुनिश्चित करता है। यह आपके टैलेंट को सुनिश्चित करता है, आपकी योग्यता को सुनिश्चित करता है। गाइस देखिए जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से क्लास को लाइक कर लीजिए और जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
क्लास को लाइक कर लीजिए और जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए गाइस, अब पढ़ेंगे हम पर्याप्तता, सॉरी देखिए पढ़ेंगे पर्याप्तता, यानी कि संप्रेषण में संप्रेषण में सूचना संदेश प्राप्त होना चाहिए और संदेश की पूर्णता व्यापकता को सुनिश्चित करना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जो मैं जो संदेश आपको यहाँ पर मिल रहा है, जो क्लास आपको मिल रही है, कंप्लीट मिल रही है या नहीं मिल रहा है, यानी कि कहीं से आपको कोई भी संदेश मिलता है तो सबसे पहले संदेश आपको प्राप्त हुआ है कि नहीं हुआ है, दूसरा आपको कंप्लीट संदेश दिया गया है या नहीं दिया गया है। आपको क्या पता आधा आधा अधूरी बात बताई गई हो या आपने आधा अधूरा संदेश प्राप्त किया हो, और व्यापकता सुनिश्चित होनी चाहिए। संदेश यानी कि सच है या झूठ है, इसकी एक मतलब व्यापकता होनी चाहिए। इसकी एक क्या होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, इसका पूर्णता सुनिश्चित होना चाहिए कि संदेश सही है या गलत है। ठीक है, सही है या गलत है, ये पर्याप्तता में संदेश का मतलब सुनिश्चित होना चाहिए। अब है देखिए सामयिकता, यानी कि टाइम टाइम लाइंस। क्या है टाइम लाइन? सामयिकता क्या होता है, एक टाइम लाइंस होता है। गाइस देखिए, जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, देखिए आपसे रिक्वेस्ट है क्लास को लाइक कर लीजिए। यदि आपको क्लास को लाइक नहीं करना है तो कोई नहीं, आप डिसलाइक ही कीजिए, लेकिन अपना फीडबैक जरूर दीजिए, आपकी आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। देखिए संप्रेषण को समय पर आरंभ होना चाहिए। सबसे पहले संप्रेषण को समय पर आरंभ होना चाहिए और मानव संदेशों की उचितता और उपयुक्तता को सुनिश्चित करने का तत्व है। कहने का मतलब यह है कि जैसा कि आप अभी UGC NET UGC NET exam दिसंबर में होगा और अभी आपके पास 150 से 150 दिन से ज़्यादा का समय है, यानी कि आपके पास व्यापक समय है, यानी कि बहुत सारा टाइम है आपके लिए अभी अपना यूजीसी दिसंबर ugc net exam के प्रिपरेशन के लिए। गाइस देखिए, यदि आप अभी क्लास को नहीं लेंगे, क्लास को पढ़ेंगे नहीं, अभी से आप अपनी प्रिपरेशन नहीं करेंगे, तो देखिए जैसे ही एग्जाम आएगा नज़दीक, फॉर्म सबमिट होना स्टार्ट होगा, तो देखिए आपके पास समय बहुत कम मिलेगा और आप अपने सिलेबस को कवर नहीं कर पाएंगे और अपने सब्जेक्ट को पेपर टू को भी कवर नहीं कर पाएंगे। इसीलिए अभी आपके पास समय है तो अभी समय रहते हुए आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए। इसी को सामयिकता कहा जाता है, टाइमलाइंस कहा जाता है। अब है एकरूपता, यानी कि यूनिफॉर्मिटी, एकरूपता। संप्रेषण में एकरूपता होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? एकरूपता होनी चाहिए। संप्रेषण में क्या होना चाहिए? एकरूपता होनी चाहिए। यह संदेश की संगतता और एकता, एकता को सुनिश्चित करने का तत्व है। देखिए एकरूपता संदेश में होना बहुत जरूरी है। कोई भी आप संदेश दे रहे हैं तो उस संदेश का क्लियर होना चाहिए कि संदेश किस टॉपिक पर है। मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो देखिए क्लियर है कि आपको COMMUNICATION यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है, संप्रेषण पढ़ाया जा रहा है, UGC NET exam paper one को यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है, तो ये क्या है? एकरूपता है, यानी कि कंप्लीटली क्लियरिटी है, यूनिफॉर्मिटी है, यानी कि एकरूपता है कि पेपर वन यहाँ पर हिंदी मीडियम से संप्रेषण को, COMMUNICATION को पढ़ाया जा रहा है।
यही एक रूपता संदेश में संदेश में होनी चाहिए, यही एक रूपता संदेश में होनी चाहिए। अब देखिए लचीलापन क्या होना चाहिए? लचीलापन होना चाहिए, संप्रेषण में लचीलापन होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि संप्रेषण है जो कठोर नहीं होना चाहिए और दृढ़ता नहीं होना चाहिए, दृढ़ता नहीं होना चाहिए, ठीक है, कठोर नहीं होना चाहिए, बल्कि सरल होना चाहिए और कैसा होना चाहिए? लचीला होने लचीला होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि संप्रेषण कैसा होना चाहिए? लचीला, और कैसा होना चाहिए? दृढ़ होना, दृढ़ और कठोर नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जो मैं आपसे COMMUNICATION कर रहा हूं, जिस लैंग्वेज में मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूं, सरल और आसान भाषा में पढ़ाऊं जिससे आपको समझ आए। यदि मैं आपको बहुत ही कठोर और दृढ़ लैंग्वेज में पढ़ाऊं जो आपको समझ ही नहीं आ रहा, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता, इसका कोई भी मतलब नहीं बनता और आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो देखिए संदेश कैसा होना चाहिए, लचील कम सॉरी संप्रेषण कैसा होना चाहिए, संदेश का जो लैंग्वेज है वो कैसी होनी चाहिए? सरल होनी चाहिए, सरल और आसान होनी चाहिए। अब देखिए संदेश की विपणता अनुकूलता को सुनिश्चित करने का तत्व है। जो संदेश है, संदेश यानी कि संदेश की अनुकूलता को सुनिश्चित करना चाहिए, ये एक लचीलापन का बहुत महत्वपूर्ण तत्व है। अब है स्वीकृता, स्वीकार्यता, सॉरी क्या है स्वीकार्यता, यानी कि एक्सेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी, सॉरी एक्सेसिबिलिटी को ही स्वीकार्यता कहा जाता है। एक्सेप्टेबिलिटी, सॉरी मुझसे बोला नहीं जा रहा है, एक्सेप्टेबिलिटी यानी कि स्वीकार्यता, ठीक है। संप्रेषण प्राप्तकर्ता के लिए स्वीकार्य होना चाहिए। जो संप्रेषण को प्राप्त कर रहा है उसको स्वीकार करना चाहिए कि मैंने संप्रेषण प्राप्त कर लिया है। यदि नहीं किया है तो अस्वीकार बता देना चाहिए, यानी कि अस्वीकार कर लेना चाहिए कि मैंने स्वीकार नहीं किया है। कहने का मतलब है कि अपनी प्रतिक्रिया जरूर देनी चाहिए, रिस्पॉन्स जरूर देना चाहिए, वो भी सकारात्मक देना चाहिए, ना कि नकारात्मक। यदि आपको संदेश मिलता है, आपने स्वीकार कर लिया है संदेश को, तो देखिए आपको क्या करना है, रिस्पॉन्स देना चाहिए, अपना फीडबैक देना चाहिए, प्रतिक्रिया देनी चाहिए। इसी को स्वीकार्यता कहा जाता है। यदि संदेश आपको प्राप्त होता है तो ही आप उसे क्या करेंगे, रिस्पॉन्स देंगे, तो ही आप प्रतिक्रिया देंगे, उसी को स्वीकार्यता कहा जाता है। यह संदेश यह संदेश की प्रतिस्पर्धा और संरचनात्मक को सुनिश्चित करने का तत्व है। यह संदेश की प्रतिस्पर्धा और क्या है, संरचनात्मक को सुनिश्चित करने का तत्व है, यानी कि संदेश का जो स्ट्रक्चर होगा वो सुनिश्चित किया जाता है, किस तरह का संदेश आपने प्राप्त किया है। इतना आपको समझ आ गया ना। अब है देखिए COMMUNICATION का जो ऑब्जेक्टिव है, संप्रेषण का कौन कौन से उद्देश्य हैं। गाइस देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
देखिए सबसे पहले क्या होता है, जैसे प्रशासनिक पे, प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेटिव में क्या होता है, जो कर्मचारी वहां पर होते हैं वो क्या करते हैं, संदेश को स्पष्ट रूप से देते हैं, यानी कि संदेश को स्पष्ट रूप से देते हैं, यानी कि सूचनाएं प्रदान करना, सूचनाओं को स्पष्ट रूप से प्रदान करते हैं। प्रशासनिक अधिकारी यानी कि कर्मचारी क्या करते हैं, किसी भी डिपार्टमेंट में, एडमिनिस्ट्रेटिव में, किसी भी डिपार्टमेंट में क्या होता है, वहां पर कर्मचारी क्या करता है, संदेश को, आदेश को प्राप्त प्रदान करता है, यानी कि प्रदान करता है। और क्या करता है, संप्रेषण की प्रक्रिया के माध्यम से संगठन में कार्यरत कर्मचारियों को उनके कार्यों के संबंध में स्पष्ट उपयुक्त आदेश सूचना देती है, दी जाती है, देते हैं या दी जाती है। ये पहला उद्देश्य है संप्रेषण का। कहने का मतलब ये है कि जो भी सूचना यानी कि जो भी आदेश देना हो वो स्पष्ट रूप से देना चाहिए। कैसे देना चाहिए? स्पष्ट रूप से देना चाहिए और संप्रेषण के ही माध्यम से ही देना चाहिए। देखिए यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, संप्रेषण की प्रक्रिया के माध्यम से ही देना चाहिए। संगठन हो या कर्मचारी हो, किसी को भी, ठीक है, अपने से जो लोअर लेवल के जो कर्मचारी हैं उनको भी COMMUNICATION के माध्यम से ही यानी कि संप्रेषण के माध्यम से ही सूचनाएं दी जाती है, संदेश दिया जाता है, आदेश दिया जाता है। अब देखिए श्रम संगठन की प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार करना, यानी कि जो वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन है उनको प्रशासनिक व्यवस्था में यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे उनमें सुधार करना, संप्रेषण के माध्यम से ही वहां पर संगठनों में प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार किया जाता है। कहने का मतलब यह है कि संप्रेषण के माध्यम से ही, COMMUNICATION के माध्यम से ही एडमिनिस्ट्रेटिव के जो अधिकारी होते हैं वो क्या करते हैं, वहां पर जो वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन होता है, श्रम संगठन होता है, वहां पर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे जो भी होता है, जो भी वहां पर गलत हो रहा है वहां पर सुधार किया जाता है, जो भी सही नहीं हो रहा है वहां पर क्या किया जाता है, सुधार किया जाता है, सुधार किया जाता है, यानी कि प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार किया जाता है। इसके द्वारा कर्मचारियों को किसी विशेष परिवर्तन के लिए पहले ही आवश्यक सूचनाएं दी जाती है। कभी भी देखिए प्रशासनिक जो अधिकारी होते हैं कभी भी बिना सूचना के कभी भी किसी भी डिपार्टमेंट में यानी कि कहीं पर भी वो पहले ही वहां पर नहीं जाते हैं। कहने का मतलब है कि सबसे पहले वहां पर सूचना दी जाती है, यदि सूचना नहीं दी गई है तो सूचना अपने आप ही वहां पर पहुंच जाती है। यानी कि जो अपर लेवल के जो अधिकारी होते हैं वो क्या करते हैं, वहां से उस डिपार्टमेंट से कोई ना कोई सूचना दे देते हैं कि वहां पर कल साहब आ रहे हैं, यानी कि जो सर आ रहे हैं, अधिकारी आ रहे हैं, वहां पर आ रहे हैं आप सभी की समस्याओं के समाधान के लिए। तो देखिए वहां पर सूचना दी जाती है और उसके बाद वहां पर श्रम संगठन यानी कि जो वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन है वहां पर सभी लोग अपनी व्यवस्था करते हैं। और COMMUNICATION के माध्यम से ही, यानी कि यहाँ पर मेंशन किया है, संप्रेषण के माध्यम से ही श्रम संगठनों में प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार किया जाता है। तो कैसे, किस माध्यम से? COMMUNICATION के माध्यम से ही, संप्रेषण के माध्यम से ही वहां पर सुधार किया जाता है। अब देखिए कर्मियों कर्मियों के माध्यम से सामाजिक संबंधों को प्रोत्साहित करना। कहने का मतलब यह है कि जो कर्मचारी हैं उनके माध्यम से सामाजिक संबंधों को प्रोत्साहित करना। और देखिए प्रोत्साहित कैसे किया जाता है? संप्रेषण के माध्यम से ही किया जाता है। वार्तालाप कर कर ही कर्मचारी सामाजिक संबंधों को प्रोत्साहित करते हैं, उनके कार्यों के लिए उन्नत किया जाता है, उनको कार्य, उनके कार्यों को देखिए प्रोत्साहित किया जाता है। कर्मचारियों को संगठन की नीतियों और योजनाओं, देखिए कर्मचारियों को संगठन की नीतियों और योजनाओं, देखिए नीतियों और योजनाओं को अवगत कराना संप्रेषण के माध्यम से कर्मचारी, देखिए होता क्या है, जो कर्मचारियों के, कर्मचारियों का जो संगठन होता है वहां पर नीति और योजनाओं से अवगत कराना, ये कैसे अवगत कराया जाता है? संप्रेषण के माध्यम से ही कर्मचारियों के संगठन को अवगत कराया जाता है। संप्रेषण के माध्यम से ही नीति और योजनाओं, योजनाओं के बारे में, नीति और योजनाओं, नीतियों और योजनाओं के बारे में वहां पर संप्रेषण के माध्यम से ही अवगत कराया जाता है कर्मचारी संगठन में। ठीक है, इतना समझ आ गया ना। अब है विद्यार्थियों की उपस्थिति, कार्य निष्पादन के रिकॉर्ड से संप्रेषण की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करना। देखिए संप्रेषण के माध्यम से ही विद्यार्थियों के जो, विद्यार्थियों का जो रिकॉर्ड है, विद्यार्थियों, विद्यार्थियों का जो उपस्थिति का रिकॉर्ड है, यानी कि प्रेजेंटेशन का जो रिकॉर्ड है, तो देखिए उसका जो मूल्यांकन निकालना है, यानी कि निष्कर्ष निकालना है, कंक्लूजन, कंक्लूजन निकालना है, एवोल्यूशन करना है, तो संप्रेषण के माध्यम से ही एवोल्यूशन किया जाता है। यहाँ पर मेंशन किया है कि संप्रेषण के माध्यम से ही विद्यार्थियों की उपस्थिति और कार्य निष्पादन के रिकॉर्ड का उपयोग करके संप्रेषण की प्रभावशीलता का मूल्यांकन किया जाता है। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि संप्रेषण के माध्यम से ही विद्यार्थियों की उपस्थिति का रिकॉर्ड का मूल्यांकन किया जाता है और ये क्या होता है, प्रभावशीलता होता है, यानी कि बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है, प्रभावशीलता होता है, यानी कि प्रभावित होता है। सो गाइस आज की क्लास आपकी यहीं तक। आपको क्या करना है, देखिए आपको क्या करना है, Telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। क्लास का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और आपकी क्लास कंटिन्यू यहाँ पर Paper 1 की क्लास होगी। सो गाइस जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्राइ-, सॉरी, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि क्लास का notification आपको तभी मिलेगा जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो गाइस देखिए क्लास को लाइक, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कर लीजिए, दिस इज study search कीजिए, आपको मिल जाएगा।